नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। झारखंड में एक लाख पदों पर बम्पर वैकेंसी जल्द। झारखंड में कर्मचारी चयन आयोग की ओर से होने वाली परीक्षा के लिए तैयारियों में और गति आएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभी नियमावली संशोधित करने का आदेश दिया है। अब उन्हीं नियमावली को संशोधित करने की बात की जा रही है जिससे संबंधित अधियाचना पूर्व में भेजी जा चुकी थी। हाल में कैबिनेट के निर्णयों के आलोक में संशोधित नियमावली के तहत ही परीक्षा होनी है और इसके लिए नियमावली में संशोधन की आवश्यकता है। बता दें, राज्य सरकार विभिन्न विभागों की नियमावली को संशोधित कर सुनिश्चित करना चाह रही है कि नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जा सके। इन सुधारों के बाद अस्सी हज़ार से एक लाख नियुक्ति को लेकर प्रक्रिया शुरू की जा सकेगी। सर्वाधिक नियुक्तियां शिक्षा विभाग और गृह विभाग में होने की संभावना जताई जा रही है। कुछ विभागों के आंकड़े भी स्पष्ट नहीं हैं। जापान के काउंसिल जनरल झारखंड के राज्यपाल से की भेंट। काउंसिल जनरल ऑफ जापान के नाकामुरा युताका झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस से शिष्टाचार भेंट की। इस दौरान झारखंड की वादियों से काफ़ी प्रभावित हुए। उन्होंने राज्य की न्यायाचार व्यवस्था की सराहना करते हुए कहा कि जापान में इन बातों का उल्लेख होगा। वहीं राज्य में निवेश की संभावनाओं पर विचार करने का आग्रह किया जाएगा। बता दें, मंगलवार को राजभवन में झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस से council general of Japan Kolkata के नाकामुरा युताका ने शिष्टाचार भेंट की। इस मौके पर राज्यपाल श्री बैस ने कहा कि झारखंड राज्य प्राकृतिक दृष्टिकोण से अत्यंत समृद्ध है। झारखंड स्थापना दिवस पर रांची वासियों को बिरसा मुंडा स्मृति पार्क की मिलेगी सौगात। झारखंड स्थापना दिवस 15 नवंबर को रांची वासियों को एक सौगात मिलने वाली है। बता दें, 110 करोड़ रुपए की लागत से राजधानी में बनकर तैयार भगवान बिरसा मुंडा स्मृति पार्क का उद्घाटन 15 नवंबर को होगा। रांची के जेल चौक स्थित पुराना जेल परिसर के 13 एकड़ में बने पार्क के अंदर केंद्रीय सहायता से संग्रहालय का निर्माण भी किया गया है। मालूम हो कि फरवरी 2021 में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा संग्रहालय का उद्घाटन प्रस्तावित था, लेकिन पार्क का काम पूरा नहीं होने के कारण इसे टालना पड़ा था। स्वास्थ्य विभाग में 455 पदों पर वैकेंसी। स्वास्थ्य विभाग ने झारखंड लोक सेवा आयोग से चिकित्सकों के विभिन्न पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने के लिए शीघ्र विज्ञापन जारी करने को कहा है। विभाग ने अगस्त माह में ही नियुक्ति की अनुशंसा जेपीएससी को भेज दी थी, लेकिन अभी तक आयोग द्वारा नियुक्ति के लिए विज्ञापन प्रकाशित नहीं किया गया है। अब स्वास्थ्य विभाग ने नए मेडिकल कॉलेजों में मान्यता का भी हवाला देते हुए सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति शीघ्र करने को कहा है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग ने कुल 455 पदों पर नियुक्ति हेतु अनुशंसा जेपीएससी को भेजी है।
जेपीएससी पीटी में सेटिंग गेटिंग, लगातार क्रमांक वाले 18 अभ्यर्थी पास। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा जारी सातवीं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम में सीरियल नंबर क्रमांक वाले कई अभ्यर्थी सफल घोषित हुए हैं। इसे लेकर सवाल उठ रहे हैं। बताया जाता है कि कुछ सेंटरों में परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी सीरियल नंबर से सफल घोषित किए गए हैं। एक सीरियल में 20 छात्रों में 18 सफल घोषित हुए हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि बाकी दो अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल नहीं हुए थे। यह भी कहा जा रहा है कि साहिबगंज तथा लोहरदगा के एक एक सेंटर पर परीक्षा में बैठे अभ्यर्थी सीरियल क्रमांक से इस परीक्षा में उत्तीर्ण हुए हैं। झारखंड में अग्निशमन विभाग में न डीजी न डीआईजी। राज्य अग्निशमन सह गृह रक्षा वाहिनी में न डीजी हैं न डीआईजी और न ही समादेष्टा ही हैं। यहाँ समादेष्टा रहे हरिलाल चौहान ही ड्राइविंग एंड डीडीओ थे, जो केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर मसूरी चले गए हैं। बता दें, अगर जल्द ही डीडीओ बहाल नहीं हुआ तो ईंधन के अभाव में अग्निशमन विभाग की दमकलें जहां के तहां खड़ी हो जाएगी, क्योंकि कई पेट्रोल पंप संचालकों ने दमकलों को ईंधन से इनकार कर दिया है। अगले माह से हर राशन कार्डधारी का पाँच लाख का मुफ्त इलाज। झारखंड सरकार की ग्रीन कार्ड योजना के तहत अभी तक राज्य से करीब तेरह लाख लोगों को जोड़ा जा चुका है। इसमें से रांची जिले से अस्सी हजार लाभुक हैं। बता दें, इन सभी को अगले माह दिसंबर तक आयुष्मान योजना के लाभ से जोड़ा जाएगा। अभी तक इन लाभुकों को आयुष्मान योजना का लाभ नहीं मिल पा रहा था, जबकि अन्य पीला व गुलाबी राशन कार्डधारियों को इस योजना का लाभ मिल रहा था, जिसमें संतावन लाख परिवारों को शामिल किया गया है। बता दें, हरा कार्डधारियों के जोड़ने के बाद इन सभी कार्ड के सदस्यों को पाँच लाख तक के इलाज का लाभ मिल सकेगा। मनरेगा कार्यों में निगरानी तंत्र को किया जा रहा मजबूत। मनरेगा के कार्यों में पारदर्शिता लाने और निगरानी तंत्र को मजबूत करने के लिए हर जिले में मनरेगा लोकपाल की नियुक्ति की जा रही है। राज्य के 20 जिलों में लोकपाल की नियुक्ति प्रक्रिया को पूरा कर लिया गया है। स्थापना दिवस के मौके पर इन्हें नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। नियुक्ति पत्र मिलने के बाद ये जिलों का रुख करेंगे। शेष चार जिलों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। कांग्रेस का सदस्यता अभियान शुरू। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के निर्देश पर सोमवार को विशेष सदस्यता अभियान की शुरुआत करते हुए प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने जानकारी दी कि झारखंड में पंद्रह लाख नए सदस्यों को जोड़ने का लक्ष्य प्रदेश कांग्रेस प्रभारी ने दिया है। मौके पर मौजूद कांग्रेस विधायक दल के नेता सह राज्य सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख उपस्थित थे।
झारखंड के आतंकियों को पहली बार हुई फांसी की सजा। आतंकी गतिविधियों को लेकर झारखंड भले ही बदनाम रहा है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी व झारखंड पुलिस के आतंकवाद निरोधी दस्ते की सक्रियता ही कहेंगे कि आतंकी गतिविधियों पर बहुत हद तक नकेल कस गई है। बता दें, 27 अक्टूबर 2013 को पटना के सीरियल बम ब्लास्ट के बाद किसी भी आतंकी घटना में झारखंड का नाम सामने नहीं आया। वर्ष 2013 व इससे पूर्व जो भी आतंकी घटनाएं घटी उससे संबंध आतंकी व उनके सहयोगी झारखंड से जरूर पकड़े गए। इतना ही नहीं, यह पहली बार है जब झारखंड के आतंकियों को फांसी की सजा हुई है। इससे पहले मंजर इमाम व दानिश नामक आतंकी को सात साल की सजा हुई थी। दिवाली पर हर घंटे तीन स्थानों पर वायु प्रदूषण की जांच। राजधानी रांची में दिवाली के दिन शाम छः बजे से रात बारह बजे के दौरान हर घंटे ध्वनि प्रदूषण की जांच की जाएगी। झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने फिरायालाल चौक, हाई कोर्ट, कचहरी चौक और अशोक नगर का चयन हर घंटे ध्वनि प्रदूषण की जांच के लिए किया है। दूसरी ओर वायु प्रदूषण की जांच के लिए वन भवन, फिरायालाल चौक के अलावा बिरसा चौक का चयन किया गया है। महीने में एक दिन मनाया जाएगा साइबर अवेयरनेस डे। झारखंड में साइबर अपराध पर लगाम लगाने को लेकर केंद्रीय गृह मंत्रालय गंभीर है। राज्य में साइबर अपराध पर लगाम लगाने के उद्देश्य से अब महीने में एक दिन साइबर अवेयरनेस डे मनाया जाएगा। मंगलवार को इस संबंध में केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधिकारियों ने राज्य सरकार के गृह विभाग की विशेष सचिव तदाशा मिश्रा, सीआईडी के साइबर एसपी श्रीकांत सुरेश राव के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। 12 नवंबर से पुलिसकर्मियों को शीतकालीन वर्दी पहनने का आदेश। राज्य पुलिस मुख्यालय ने 12 नवंबर से पुलिसकर्मियों को शीतकालीन वर्दी पहनने का आदेश जारी किया है। राज्य पुलिस मुख्यालय के आईजी प्रोविजन प्रभात कुमार ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। आदेश के मुताबिक 12 नवंबर 2021 से 15 मार्च 2022 तक पुलिसकर्मी बंद आस्तीन वाली शीतकालीन वर्दी पहनेंगे। इस दौरान ग्रीष्मकालीन वर्दी पहनना प्रतिबंधित होगा। जून 2021 में पुलिस मुख्यालय ने खुली आस्तीन वाली ग्रीष्मकालीन वर्दी पहनने का आदेश जारी किया था। पुरानी नियमावली से नियुक्ति प्रक्रिया रद्द करना असंवैधानिक। झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग के नियुक्ति के लिए जारी किए गए छह परीक्षाओं के विज्ञापन को रद्द करने का निर्णय वैधानिक नहीं माना जा सकता। एक बार जिस नियमावली से नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो जाती है उसमें बीच में बदलाव नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने कई मामलों में ऐसा आदेश दिया है। इस कारण कर्मचारी चयन आयोग का यह निर्णय वैधानिक नहीं माना जाएगा और इसे परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के प्रतिकूल माना जाएगा। बता दें, राज्य के विधि विशेषज्ञों का यह मानना है।
मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के चयनित को लाभ दे। रांची उपायुक्त छवि रंजन ने मंगलवार को मुख्यमंत्री विकास योजना की समीक्षा की। समाहरणालय सभागार में आयोजित इस समीक्षा बैठक में उप विकास आयुक्त, डीआरडीए निदेशक, जिला पशुपालन पदाधिकारी, जिला गव्य विकास पदाधिकारी, परियोजना पदाधिकारी मनरेगा उपस्थित थे। उपायुक्त ने मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के तहत वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए लाभुकों के चयन करने की प्रक्रिया की विस्तार से जानकारी ली एवं आवश्यक दिशा निर्देश दिए। बैठक के योजना के लाभुकों द्वारा भरे गए सभी आवेदनों की जांच कर शीघ्र योजना से आच्छादित करने का निर्देश दिया। डाक विभाग ने निकाली भर्ती। भारतीय डाक विभाग ने यूपी, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड और हिमाचल प्रदेश सर्कल सहित विभिन्न राज्यों में पोस्टमैन सहित विभिन्न पदों पर नौकरियाँ निकाली है। इन पदों के लिए अभ्यर्थी आधिकारिक वेबसाइट के जरिए निर्धारित अंतिम तिथि तक आवेदन कर सकते हैं। बता दें, अभ्यर्थी डाक विभाग के आधिकारिक वेबसाइट www.indianpost.gov.in की आधिकारिक वेबसाइट के जरिए आवेदन कर सकते हैं। पारंपरिक आदिवासी ज्वेलरी आदिवा से मिलेगी नई पहचान। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन की पहल पर ग्रामीण विकास विभाग का Jharkhand state livelihood promotion society से जुड़ी सखी मंडल की दीदियों ने उत्पादों को बड़े बाजार से जोड़ने के लिए पलाश ब्रांड की शुरुआत की है। इससे ग्रामीण महिलाओं की आमदनी में इजाफा हुआ है। इसी कड़ी में राज्य की पहचान आदिवासी ज्वेलरी को विशेष रूप से स्थापित करने के लिए आदिवा आदिवासी ज्वेलरी ब्रांड का शुभारंभ किया गया। बता दें, लॉन्चिंग कार्यक्रम में जेएसएलपीएस की सीईओ नैसी सहाय ने सखी मंडल की दीदियों के साथ आदिवा ज्वेलरी के कैटलॉग का विमोचन कर इस ब्रांड का शुरुआत की। झारखंड में दीपावली से छठ तक नहीं होगी बिजली गुल। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने धनतेरस से छठ तक राजधानी को 24 घंटे बिजली देने की तैयारी शुरू कर दी है। निगम ने अनुमान लगाया है कि उक्त अवधि में राजधानी और इसके आसपास के इलाकों में 20 मेगावाट अतिरिक्त बिजली की जरूरत पड़ेगी। इसमें 15 मेगावाट बिजली शहरी इलाके को जबकि 5 मेगावाट बिजली ग्रामीण इलाकों को चाहिए होगा। इन जरूरतों को देखते हुए निगम ने कमर्शियल एंड रेवेन्यू विभाग को डिमांड नोट भेज दी है। लोहरदगा में पटाखा बिक्री पर रोक। झारखंड के लोहरदगा के अनुमंडल पदाधिकारी अरविंद कुमार लाल ने दीपावली व छठ पर्व को लेकर पटाखा की बिक्री व प्रयोग के लिए निर्देश जारी किया है। उन्होंने कहा है कि विदेशों से आयातित पटाखों पर पूर्ण प्रतिबंध है, उसकी बिक्री पर पूर्ण रोक रहेगी। देशी प्रतिबंधित पटाखों की भी बिक्री नहीं होगी। लोहरदगा जिले में वैसे पटाखों की ही बिक्री की जा सकेगी जिनकी ध्वनि सीमा 125 डेसिबल से कम हो। दीपावली में शाम में पटाखे मात्र दो घंटे फोड़े जा सकेंगे। धन्यवाद।